मुझे ना Vitamin D और B12 की डेफिशिएंसी है करके डॉक्टर ने बोला और सप्लीमेंट दिया है Vitamin D B12 का।
हाँ हाँ।
तो मैं पूछ रही थी कि डॉक्टर बोल रहे हैं कि Vitamin D तो सिर्फ सनलाइट से ही मिलती है, तो क्या Kumbhak से वो डेफिशिएंसी दूर हो सकती है?
देखो, कुम सनलाइट से शरीर बनाता है ना, उसके बनाने की कैपेसिटी भी तो होती है।
हाँ।
तो बनाने की कैपेसिटी तो आपकी कभी नहीं बढ़ने वाली बाहर से खा के।
हाँ सही है।
ऐसा है ना, अगर आप घर में कोई एक सामान बनाते थे, बाहर से मिल गया रेडीमेड, तो रेडीमेड अगर आपने खरीद लिया तो आपके बनाने की स्ट्रेंथ तो नहीं बढ़ने वाली उससे।
हाँ। हाँ सही है।
<laughs> बनाने की स्ट्रेंथ तो आपके शरीर की ओवरऑल स्ट्रेंथ है, जो कि Kumbhak से बढ़ेगी।
अच्छा, तो Kumbhak से वो Vitamin D की डेफिशिएंसी भी दूर हो सकती है, ऐसे नहीं कि सिर्फ सनलाइट लेना?
Vitamin D की, नहीं नहीं, सनलाइट में अगर जाएँगे तो शरीर बनाता है विटामिन। अगर शरीर सनलाइट में नहीं बना पा रहा, थोड़ा सनलाइट तो सबको लेना चाहिए, वो तो अच्छा है, है ना।
Okay okay. हाँ हाँ सही है।
डी, Vitamin D खा खा के आपका शरीर तो ठीक नहीं होने वाला। थोड़ा सनलाइट में, थोड़ा पंचतत्व में जाना चाहिए, सनलाइट में थोड़ा हमको एक्सपोज करना चाहिए, अच्छा रहता है।
हाँ सही है।
मगर शरीर उसमें बना पाए ये स्ट्रेंथ तो बढ़ाओ पहले।
अच्छा, वही मेरा सवाल है कि क्या इफ वी ज्वाइन Kumbhak वो हम डेफिशिएंसी दूर कर पाएँगे क्या Vitamin D और B12 का?
B12 तो एब्जॉर्प्शन से होगा।
अच्छा।
B12 एब्जॉर्प्शन तो बढ़ेगा ही Kumbhak से, मगर Kumbhak से ओवरऑल शरीर की Vitamin D बनाने की स्ट्रेंथ भी बढ़ेगी, तो डेफिशिएंसी डेफिशिएंसी आएगी नहीं फिर जल्दी।
अच्छा अच्छा। ओके, Kumbhak साथ में सनलाइट दोनों लेंगे तो वो हेल्प करेगा।
हाँ, थोड़ा सनलाइट लेना पड़ेगा, मगर अभी जरूरत नहीं है। Kumbhak करिए पहले, स्ट्रेंथ बढ़ाइए, उसके बाद जब अच्छा हो जाए, ठंड हो जाए थोड़ी, सनलाइट लेने में मजा आए, तब थोड़ा कभी लेना चाहिए। ऐसा नहीं है कि रोज रोज बैठो आप चार पाँच घंटे, ऐसा जरूरी नहीं है। एक आध घंटे भी अगर हफ्ते में दो तीन बार अगर ले लेंगे ठंड के टाइम पे, तो वो पूरे साल का कॉम्पनसेट कर देता है।
अच्छा अच्छा ओके ओके।